हेलो दोस्तों सब्सक्राइब करें दे इंडियन फिश कीपर चानल को और लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन के लिए पेल आइकॉन बबाए हेलो फिश कीपश दे इंडियन फिश कीपर चानल में आपका स्वागत है प्लैंटेट टैंक के पहले एपिसोड में आपने डेखा कि हमने एक टैंग बनाया सेकें एपिसोड में अब हमने उसको एक बाइग्राउंड लगाए। आग आज की एपिसोड में हम उसमें सब्स्ट 30 रुपए से लेके 50 रुपए पर केजी के हिसाब से यह मिलती है कि वर सेंड में भी दो टाइप रहते एक जो काफी बारीक रहती है जो आप देख रहें स्क्रीम पर जिसमें सॉइल प्रपोर्शन काफी ज्यादा रहता है तो आपके हातों में भी वह जो मढ है या सॉइल है वह लगती है और जो दूसरी टाइप है उसमें कमपेरेटिवली बड़े बड़े पत्थर रहते हैं और हम रॉक्स का यूज़ करेंगे एज़ डेकोरेशन आप रॉक्स को एज़ डेकोरेशन भी यूज़ कर सकते है या फिर हाइट आपके सर्फेस का बढ़ाना जाते है त इसके जगे पर रॉक यूज़ कर सकते हैं उस जगह पर को सैंड कम यूज़ करनी पढ़ेगे सबसे पहले हम लोग जो बारीक सैंड है वो डालेंगे और उसके उपर जो बड़े पत्थरों वाली सैंड है वो डालेंगे यह ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि बारिक सैंड जो है वो पानी के साथ आसानी से मिक्स हो जाती है और इसके वैसे आपका पानी क्लावडी या मड़ी लगने लगता है लेकिन अगर उसके उपर आप जब थोड़ी थिक सैंड डालते हैं तो वो नीचे पकड़ कर रखती है सैंड डालने के बाद उसे आप अपने हाथों से स्प्रेड करें मुझे हलका सा एक स्लोप चाहिए था लेफ टू राइट और इसलिए मैंने सेकेंड लेयर वही डाल जहां पर मुझे हाइट चाहिए थी और धीरे धीरे फिर मैं स्लोप क्रियेट करते गया अपने हाथों से सैंड को स्प्रेड करते गया नीचे एक बार सारी सैंड डालने के बाद और सेट करने के बाद सभी एंगल से चेक करें कि जैसा आपको स्लोप या सेंड की हाइट चाहिए थी वैसे मिली है कि नहीं तो यह सारे एंगल से आप चेक करें आप फिर मेंने लेफ्ट कॉर्नर में रॉक को प्लेज किया वह रॉक टैंक के इस प्रपोर्शन में तो इस लिए वह शूट नहीं कर रहाए था शैंड के साथ मिक्स नहीं रहा था दीज़ और फिर सारे एंगल से मैंने देखा कि वो फीक से नहीं दिख रा टैंक में तो इसलिए मैंने उसके दो तुकड़े करके उसको वापस से एरेंच किया और वो सैंड के साथ मिक्स होने लगा है इसा लग रहा है कि वो सैंड से उपर आया है तो जब भी आप कोई भी एक्वास के करेंगे तो उसको सिफ शामने से नहीं देखे उसको सारे एंगल से देखे और कुछ टाइम तक उसको वैसे ही रहने वे आगे कि से अपने कर दी तो और पानी भर दिया और प्लांट्स लगा दिये तो काफी मुश्किल होती है उसको चें को अफेक्ट है उसके बाद ही नेक्स्टेप के लिए बढ़े अब नेक्स्टेप रहेगी इसमें कि हम पानी भरेंगे सबसे पहले मैं आपको यह बताता हूँ कि आप पानी कैसे ना भरे तो प्लांट्स टाइंग में हमेशा याद रखे कि आप पानी डिरेक्ली सैंड पे या किसी भी चीज पर अब देख रहे हो कि जैसे मैं आप में रॉक में डाल रहा हूँ पानी इसे ना करे क्योंकि यह सैंड जो है काफी फारीक रहती है और वो मिक्स होकर पानी को पूरा गंदा कर देगी मड़ी कर देगी जो मेरे खायल से कभी भी स्टेबल या क्लीन नही अगर आप वैसा करते हैं तो उसका रिजल्ट यह होगा तो इसके लिए बेस्ट सोलुशन यह है कोई भी प्लास्टिक बैग काफी बड़ा वो ले और जैसे मैंने टैंक में रखा है वैसा रखे धीरे से सैंड को टच करते हुए और फिर उसमें आप दीरे-दीरे पाने डालना स्टार्ट करें तो इससे क्या होता है वो पूरा इंपक्ट जो है पाने का वो बैग पर आ जाता है और वो सैंड को अल्मोस्ट विल्कुल डिस्टप नहीं करता हुए तो आप देख सकते कि कैसे पानी धीरे-दीरे बढ़ र आप भी उपर चला आता है अपने आप पानी आपने पूरा भर दिया है तो हल्के से बैग को निकालना है अब देख सकते कि यहां पे पानी पूरा भर गया है और यह जो लेयर हमने क्रियेट किये है नीचे जो सॉइल है वो है और उपर काफी बड़े-बड़े पत्थर अगर आपके पास साइफन है तो आप हलके से जो उपर उपर की जो मिटी है वो साइफन कर सकता है जैसे आप देख रहे हैं वीडियो में अगर तो अपना यह एक वास्केप का पहला स्टेज जो है वो खतम हो गया है अब देख सकते हैं का पानी अभी भी थोड़ा क्लावडी है बट काफी क्लियर है तो नेक्स्ट वीडियो में हम प्लांस यह टाइंक में लगा देंगे और अपना एक वास्केप कंप्लीट करें में पूरा वीडियो देखने के लिए शुक्रिया दोस्तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो जरूर लाइक कीजिए और आप